नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बात करते हैं 24 एमएलसी सीटों की। जी हां, 24 एमएलसी सीटें जिस पर चुनाव होने वाले हैं bihar में, bihar की 24 सीटों पर, और उसके लिए सियासत खूब हो रही है, चाहे bjp हो, जेडीयू हो या फिर RJD, तमाम पार्टियों के अंदर घमासान मचा हुआ है कि आखिर कौन लड़ेगा, इन 24 सीटों पर किसे टिकट मिलेगी। अंडर अंडर सियासत खूब हो रही है। RJD ने तो लगभग लगभग जो खबरें हैं 20 उम्मीदवारों के नाम तय भी कर दिए, कांग्रेस को उसने ठेंगा भी दिखा दिया। और इधर बात करें NDA के अंदर की, तो NDA के अंदर एक सीट पर जो मामला सामने आ रहा है, दरअसल सिवान की एमएलसी सीट पर, उसकी बात हम बताएं आपको। वहां पर एक शहाबुद्दीन के करीबी की एंट्री हुई है और उन्हें टिकट दिए जाने की बात हो रही है NDA की तरफ से। यानी जिस तरह से पिछले दिनों तुन्ना जी पांडे बत-, मांग रहे थे, कह रहे थे कि शहाबुद्दीन के किसी करीबी को, शहाबुद्दीन के परिवार को टिकट मिलना चाहिए, तो अब ये बात कहीं ना कहीं चरितार्थ होती दिख रही है सिवान में। हालांकि साबु-, शहाबुद्दीन के परिवार को तो नहीं, लेकिन शहाबुद्दीन के काफ़ी करीबी रहे एक शख्स को NDA का टिकट मिलने की चर्चा जोरों पर है। पूरी खबर आपको बताएं, हालांकि इसका विरोध भी bjp के पूर्व सांसद ने कर दिया है। पूरी खबर बताते हैं आपको। सिवान में एमएलसी चुनाव को लेकर NDA की तरफ से पूर्व एमएलसी मनोज सिंह या उनकी पत्नी के नाम की चर्चा हो रही है। अब इस पर विवाद भी हो गया है। bjp के पूर्व सांसद और प्रदेश उपाध्यक्ष जो हैं omprakashyadav ने खुलेआम पार्टी को चेतावनी दे दी है। उन्होंने मनोज सिंह को अपराधी बताया है और कहा है कि दिवंगत पूर्व सांसद शहाबुद्दीन के साथ रहकर मनोज सिंह ने कई हत्याएं करवाई हैं। वह शहाबुद्दीन के साथ ए के फोर्टी सेवन लेकर चलते थे। आपको बताएं कि omprakashyadav शहाबुद्दीन के धुर विरोधी रहे हैं और चुनाव के मैदान में उन्होंने शहाबुद्दीन या उनके परिवार के लोग को धूल चटाई है। तो omprakashyadav ने तगड़ा विरोध कर दिया है कि मनोज सिंह जो शहाबुद्दीन के करीबी हैं, उनके, उन्हें या उनकी पत्नी को टिकट मिलता है तो वो चुप नहीं बैठेंगे। उनके तेवर बागी दिख रहे हैं, जैसा कि चर्चा है NDA के अंदर से कि मनोज सिंह को टिकट मिल रहा है। तो आपको बताएं कि omprakashyadav ने कहा कि जसौली के हरिशंकर सिंह हत्याकांड में मनोज सिंह बहुत को बहुत जल्द सजा होने वाली है। इसे लेकर अब वो अपनी पत्नी को चुनाव लड़वाने की तैयारी में लगे हैं, लेकिन हम इसका विरोध करेंगे। bjp अपराधियों की पार्टी नहीं है। तो तगड़ा विरोध भी शुरू हो गया है omprakashyadav की तरफ जो तरफ से, जो पूर्व सांसद हैं bjp के। आपको बताएं कि लगातार तीन चुनाव लड़, तीन लगा, चुनाव लड़ चुके हैं मनोज सिंह और हर बार हारे हैं। मनोज सिंह सिवान के पूर्व एमएलसी व bjp के जिलाध्यक्ष रह चुके हैं। फिलहाल चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास में है और राजद के समय में पूर्व साहब सांसद जो हैं शहाबुद्दीन का दाहिना हाथ वो माने जाते थे। तो पूर्व सांसद MohammadShahabuddin का दाहिना हाथ जो मनोज सिंह हैं, उन्हें NDA के टिकट मिलने की चर्चा है और जोर पर है और इसका विरोध भी शुरू हो गया है। बीजेपी के पूर्व सांसद ने इसका तगड़ा विरोध कर दिया है और कहा है कि वो किसी भी कीमत पर उनकी एंट्री नहीं होने देंगे बीजेपी के अंदर, क्योंकि बीजेपी अपराधियों की पार्टी नहीं है। तो आपको बताएं मनोज सिंह के बारे में कि वही एमएलसी हैं और बीजेपी के पूर्व जिलाध्यक्ष रह चुके हैं और चिराग पासवान की पार्टी में फिलहाल वो नेता हैं। और आपको बताएं कि शहाबुद्दीन का के दाहिने हाथ माने जाते थे। राजद के शासनकाल में ही मनोज सिंह के भाई मृत्युंजय सिंह की हत्या हो गई थी। इसके बाद मनोज सिंह ने शहाबुद्दीन का विरोध शुरू कर दिया था। मनोज सिंह कई बार दल बदल कर 2014 का लोकसभा चुनाव जेडीयू की टिकट पर, साल 2015 का bihar विधानसभा चुनाव बीजेपी की टिकट पर, जबकि 2020 का विधानसभा चुनाव लोजपा की टिकट पर लड़ चुके हैं। लेकिन हर बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। आपको बताएं कि जिस तरह से जो खबरें आ रही हैं अंदर से NDA के उम्मीदवार के तौर पर मनोज सिंह के उतारे जाने की, वही आपको बताएं कि जेडीयू खेमा जो है सिवान में खान ब्रदर्स के रईस खान रईस खान के पक्ष में दिख रहा है। तो रईस खान जो हैं, खान ब्रदर्स के रईस खान जो काफ़ी चर्चित रहे हैं और वो निर्दलीय ताल ठोक रहे हैं और जेडीयू उनका समर्थन कर रही है। उनके पक्ष में NDA के सहयोगी दल जेडीयू के अधिकांश नेता खड़े हुए हैं। सीएम नीतीश के बेहद करीबी माने जाने वाले बड़हरिया के पूर्व विधायक श्याम बहादुर सिंह तो लगातार रईस खान को एमएलसी बनाने का दावा कर रहे हैं। रईस खान इन दिनों कई कार्यक्रमों में जेडीयू नेताओं के साथ दिखाई दे रहे हैं। तो रईस खान का खुला समर्थन कर रही है जेडीयू। हालांकि उधर दूसरी तरफ शहाबुद्दीन के जो सबसे करीबी दाहिना हाथ जो मनोज सिंह हैं, उन्हें उम्मीदवार बनाने की NDA में चर्चा है। तो आखिर ये मामला अब दिलचस्प हो चला है कि आखिर कौन बनेगा NDA की तरफ से, कौन होगा दावेदार सिवान में। मनोज सिंह आएंगे तो ये लड़ाई दिलचस्प होगी। सिवान के एमएलसी के चुनाव में मनोज सिंह सामने आते हैं तो लड़ाई दिलचस्प हो जाएगी। राजद ने यहाँ से विनोद जायसवाल को उम्मीदवार बनाया है। उनके लिए सिवान में राजद का पूरा कुनबा जी जान से लगा हुआ है। दूसरी तरफ रईस खान के निर्दलीय तौर पर ताल ठोक दिया है। खास बात है कि उनके साथ जदयू के कई बड़े चेहरे दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में रईस खान की दावेदारी मजबूत हो सकती है। NDA ने अपने उम्मीदवार के नाम की घोषणा नहीं की है, लेकिन जिला में बीजेपी की कोर कमेटी ने पार्टी के पुराने नेता नीरज तिवारी के नाम का प्रस्ताव हाईकमान को भेजा है। इस पर मंथन चल रहा है। तो चर्चा गर्म है मनोज सिंह की। मनोज सिंह जो शहाबुद्दीन के करीबी रहे हैं, दाहिना हाथ रहे हैं, अब उन्हें NDA के तरफ से एमएलसी का उम्मीदवार बनाए जाने की चर्चा है। और वही दूसरी तरफ रईस खान जो निर्दलीय ताल ठोक रहे हैं, उन्हें जेडीयू समर्थन कर रही है पुरजोर। तो अब NDA के अंदर ही घमासान होगा क्या उम्मीदवार को लेकर, ये बातें भी हैं, तमाम बातें तैर रही हैं। और सिवान।